तो मित्रो हम कहाँ चुके हैं पहल गाओं में मामलेश्वर मंदिर के अंदर और यह बहुत ही सुन्दर मंदिर हम आपको दिखाएंगे और यहां से जुड़ी सारी बाते भी बताएंगे तो मित्रो आज हम आपको लेकर चल रहे हैं ममल गाओं में जो की पहल गाम से एक किलोमेटर की दूरी पर है और यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे लिद्दर नदी के किनारे बसा 900 साल पुराना शिव मंदिर और इस मंदिर की खास बात यह है कि साल के पूरे 12 महिने खुला रहता है एक भी दिन ये मंदिर बंद नहीं होता और इसकी जो देखरेग का काम है वो कश्मीर सरकार को सौंपा गया है और यहां के जो पुजारी हैं वो मुस्लिम है और यहां के बारे में मानेता है कि यह वही स्थान है जहां पर मातब पारवती ने अपने उबटन के मैल से गड़ेश जी को तयार किया था याने कि उनकी उत्पत्ति गी थी तो गड़ेश जी की उत्पत्ति का यह स्थान बताया चलते हैं और आपको दिखाते हैं इतना सुंदर सा मंदिर और चारों तरफ आप देखेंगे यहां पर बहुत सारे हमारी फॉज के यहां पर लाइन से आपको दिखाई देते रहेंगे कदम-कदम पर जिनकी वजह से हमें यहां तक पहुंचना और यहां पर सब घूमना बहु फिलाल इनकी जो भाशा है वो मुझे समझ नहीं आई और हमें सामने ही दिखाई दे गया हमारे शिव जी का इस्थान ये देखिए बाहर से आपको बहुती साथारण सा दिख रहा लेकि इसके अंदर प्रवेश करते ही ऐसा लगता हम किसी और दुनिया में पहुच गया अंद मित्रो कश्मीर में रहने वाले हिंदू लोग और परेटकों के लिए ये मंदिर बहुत महत्वर रखता है और वरत्मान में कश्मीर घाटी में रोजाना कुछ न कुछ खतरनाक होता ही रहता है फिर भी ये मंदिर अपनी जगे शांत और इस्थिर खड़ा दिखाई देता ह और आपको बता दे कि नाम जो है यहां का ममल मंदिर है परन्तु आप में से बहुत सारे लोग मैं भी इसको नहीं समझ पाई थी कि ममल का मतलब क्या होता है तो इसके बारे में बताते हैं कि कुछ लोगों का कहना है कि इस मंदिर का नाम मंदिर के निर्माता राजा जैसूर की समय से रखा हुआ है और मानेता है कि इस इस्थान पर गड़ेश जी को एक रक्षक के रूप में खड़ा किया गया था और माता पारवती ने उनसे कहा था कि जब तक तक तुम किसी को अंदर ना आने देना इसलिए कुछ लोगों का मानना है कि मामलो शब्दकार्थ होता है मत जाओ तो यहां के लोगों का कहना है कि मंदिर का इनाम गड़ेश जी की घटना से ही लिया गया है और यहां पर जो इसकी जो हिस्ट्री है वो लिखी हुए इस बोर्ड पर हिस्ट्री ओफ ममल टेमपल तो जो यह मैं आपको बतारी हूँ वही सब को शॉर्ट में लिखा ह हुआ है और आप इसके पीछे देखेंगे बहुत बड़ा सा पार्क सा एरिया है जहां पे आप बैठ भी सकने हैं बड़ा सुंदर सा एरिया पूरा बनाया हुआ है और मित्रो इस मंदिर का संबंध जो है बारवी शताबदी के राजा है जैसिमा के काल से है और यह मंदिर क देख रहे होंगे crystals अलग सा लग रहा है कि अधि-टना नप awareness अलग साल रावाकई में कि इस इस्थान और वही है जहां पे बना हुगा यह यह कुंड है जहां पर बताते की पारवति माता ने इस नान्ण किया था और जहां पर गडेश जी को बिठाया था, तो हम अंदर चलके थोड़ा से देखेंगे कि क्या है यहां पर किस तरीके का क्या है, क्योंकि यहां पर बताया जाता है जो नंदी भगवान है, तो नंदी भगवान जी के दो मुह हैं, मतलब दो सिरवाले नंदी बाबा अंदर हैं और शिप जी था, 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 तरिकड़ था श्रो준 ख करवार को υिआता लंग्ता हम भांग्तमि judgments माने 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 आमना स्युन Tú खेलेज़्ित्बू यह दिधा श्रोँ और यह झालेज़् ए था था मुझे रहो इस मंदिर की परिक्रमा लगाते हैं और साथ में आपको ये भी बता दें कि कुछ लोगों का कहना है कि यहाँ पर पांच पांडवों की पिनडिया इस्थापित है मतलब बताया जाता है कि पांच पांडव यहाँ पर शिवजी के दर्शन के लिए रुके थे लेकिन शिव जी अमरनाथ जो थे वो दूसरे इस्थान से ही निकल गये थे जो पिछला वीडियो दिखाया था जिसमें आपको वो इस्थान दिखाया था जहां उन्होंने नंदी बाबा को छोड़ा था जो आपको नंदी टेंपल गौरिशंकर टेंपल दिखाया था तो यहां पर पिंडिया इस्थापित हैं, ऐसा उन्होंने बताया था, लेकिन मित्रों मैं आपको एक बात बता दू, मैं जब पाताल भूवनेश्वर गई थी, तो वहां पर मैंने गड़ेश जी का कटा हुआ, जो आधा धर था सर, वहां पर देखा था, और उपर से अमरत टपक विजित्र गुफा थी वो, वो सब कुछ भी देखा था, और यहां पर भी ऐसी कुछ कहानी बताई गी है, फिलाल कहानी कुछ भी हो, लेकिन हाँ, यहां के दर्शन करके, और यहां की जो अनुभूती है, वो वाकई में बहुत ही, कहना ची अध्यात्मिक है, और बहुत ही चेत्र है, तो निश्चे ही यह कुछ न कुछ तो यहां से जुड़ा हुआ, जरूरी रहा होगा, क्या कहानिया है, यह तो कहानियों की बात है, लेकिन है इस्थल बहुत ही कहना चीजिए शुद्ध है, बहुत ही पवित्र है, और यहां पर एक बार हर इनसान को जरूर आना चलते हैं के नाम है आपका? जहरान और इसकर नाम क्या है? जहरान और जय्फ भोड़े आरें साइड हो जो तो यहां पर उतरने का या चड़ने का एक shortcut रास्ता भी है जहां से यह बिच्चे लोग उतर रहे हैं तो यहां से भी उतर के जाया जा सकता है यह थोड़ा सा shortcut पड़ता है लेकिन हम सीधे-सीधे ही जा रहे हैं क्योंकि हम रिस्क नहीं लेना चाहते बुढ़ापे में तो हम जा रहे हैं सीधे-सीधे के रास्ते से और आगे पहुंच के हम इस जगह पर पहुंचते हैं देखी कितना सुंदर लिखा हुआ है यहां पर और यहां पर नंबर भी लिखा हुआ कि कोई भी अगर तकलीफ हो असुविदा हो तो इस नंबर पर कॉल करें यहां पर सारी आप क्या नाम है आपका नाजिया को नाज है और अब हम वापस उसी लिद्दर नदी के उपर जो ब्रेज है वहाँ पर वापस आ गए है और यह रास्ता पूरा खतम होगा मेन मार्केट की तरफ जाकर तो यह पूरा वो रास्ता है और देखिए सामने हमारे जाबाज सिपाही कर रहे हैं जिनके उपर हमें बहुत ही गर्व है तो मिलती हुमित्रों अगली वीडियो में तब तक के लिए ओम नमस्षिवाय हर हर शब्दू